जहाँ प्रेम है वहाँ आनन्द ही आनन्द है और यदि परिवार में सब अपनी जिम्मेदारी निभा करके सब एक दूसरे की रिदे की भावना को समझ कर जीते हैं वो घर स्वर्ग होता है जैसा कि मैंने कहा भी था शायद कि आकाश में नहीं है स्वर्गों की कोई दुनिया केते हैं न मरने के बाद पिताजी के जाने के बाद लिखते हैं बच्चे हमारे पिताजी स्वर्ग वासी हो गए अब ये तो पिता जी से पूछना पड़ेगा कि स्वर्ग गए की नहीं यदि वो स्वर्ग वासी हुए और स्वर्ग इतना अच्छा होता है तो उन्होंने कभी आपको बुलाना नहीं चाहा कि आजाओ भई या वहां क्यों पड़ेओ ये बहुत अच्छी जगह कोई दूसरी दुनिया स्वर्ग नहीं है जिन परिवारों में माबाप दुखी और आशूं से रो रहे हो वो घर ही नर्क है और जिसमें माता पिता की सेवा होती हो बच्चे संसकारी हो वो घर ही स्वर्ग है और कोई दूसरी दुनिया स्वर्ग की नहीं है आकाश में नहीं है स्वर्गों की कोई दुनिया बेकार के ब्रहमों में भटकी हुई है दुनिया है स्वर्ग तो वहीं पर जहां मधुर मीठी वानी उस घर कभी न आये कोई भी परेशानी जिस घर में एक दूजे की बात जाए मानी एक दूसरे को समझ कर जहां लोग रहते हैं वो घर स्वर्ग होता है और एक व्यक्ति भी अगर विफरीत विचारदारा का होता है तो रामाइड उसका भी उधारन देती है कि क्या होता है प्रत्यक व्यक्ति की छोटे या बड़े प्रत्यक व्यक्ति की उतनी ही जिम्मेदारी और उतना ही कर्तव्य हैं बच्चे अधिकार की बात करते हैं अरे पिताजी की संपत्ति पर मेरा पूरा अधिकार है लेकिन पिताजी के लिए कर्तव्य क्या बनता है थोड़ा इसको भी सोच लें और बड़े भी ऐसा करते हैं अरे भाई पैदा किये हैं तो कौन सी बड़ी बात है उनका भी एक जीवन है वो भी एक स्वतंत्र सत्ता है युश्वर की वो भी एक वही तत्त्त है जो तुम है इसलिए छोटा हो ये सोच करके उसको छोटा नहीं समझना है प्रत्यक व्यक्ति युश्वर कांश है हो सकता है कि बड़े लोग कुछ दिन पहले इस दुनिया में आ गए हैं बच्चे थोड़े दिन बाद इस दुनिया में आए हैं बस उतना ही तो अंतर है समय का अंतर है बस क्योंकि बड़पन तो व्यक्ति के कर्म से होता है जो छोटों को भी गले से लगा कर चले जो छोटों को भी समाल कर चले जो छोटों को भी उनका कर्तव ये बताते हुए उनकी भावनाओं को समझते हुए चले वो बड़ा है चाहे फिर वो कोई भी हो इसलिays हम सबको एक दूसरे की भावना से जुड़ करके अपना घर मंदिर बनाना है अपना घर स्वर्ग बनाना है ओ एक गीत गाती थी पहले घर में महिलाएं माताएं गाती थी कि घर को ही मंदिर बनाऊंगी कहीं बाहर न जाऊंगी शायद आप भी गाते हो, पहले हमने सुना था कि सास अपनी को कोशल्या बनाऊंगी, ससुर जी को दश्रत बनाऊंगी, पती को मैं राम बनाऊंगी, कहीं बाहर न जाऊंगी, मैंने ऐसे को शब्द गाती थी, कि मैं घर को ही मंदिर बनाऊंगी, घर ही तीरत बन जाएगा, ज मेरा तीर्त, मेरा मंदिर, मेरा घर ही हो जाएगा फिर बाहर जाने की जरूरत क्या है मुझे जब घर ऐसा हो जाए ऐसा माताएं गाती थी उनके सामान्य शब्दों में कितनी गहराई छुपी होती थी हाजम घरों को नर्क बना रहे हैं क्या बना रहे हैं घरों को नर्क बना रहे हैं, स्वर्ग नहीं बना रहे हैं, यह सोचना आपका काम है।